स्टूडेंट कैसे हो सब बढ़िया? बोलो चैप्टर नंबर फिफ्टीन स्टेटिस्टिक्स हो गया। क्लियर? ओके अब हम नए चैप्टर की बात करते हैं बच्चे लोग आपसे। हमारा आज का जो नया जो चैप्टर है प्रोबेबिलिटी के बारे में है, बराबर? प्रोबेबिलिटी का मीनिंग होता है कि आप कोई भी एक्सपेरिमेंट करते हो तो उसके जो हम रिजल्ट है उसको हम पहले से डिसाइड करते हैं कि भाई चलो इसमें से कुछ आ सकता है, बराबर? तो रैंडम एक्सपेरिमेंट, बराबर? हमारा जो टॉपिक है सबसे पहला रैंडम एक्सपेरिमेंट। जैसे कि मानो कि आप कोई दो टीम है, उनके बीच में क्रिकेट हो रहा है, क्रिकेट मैच खेल रहे, माना कि इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच में मैच हो रही है, तो आप डिसाइड कर पाएंगे बराबर कि भाई या तो इंडिया जीतेगा या तो ऑस्ट्रेलिया जीतेगा, या तो टाई भी हो सकती है। यानी कि ये दो टीम के बीच का जो रिजल्ट आने वाला है वो हम दो हम वो पहले से सोचते हैं कि इसमें से कुछ हो सकता है, बराबर। इसी तरह माना कि मैंने कॉइन को टॉस किया, तो कॉइन टॉस करते हैं तो या तो एच आ सकता है या तो टी आ सकता है, यानी कि हेड आ सकता है या तो टेल आ सकता है। इसी तरह डाई को हम थ्रो करते हैं तो डाई थ्रो करते हैं तो अपने को मालूम है कि डाई थ्रो करने से या तो वन टू थ्री फोर फाइव या तो सिक्स, इनमें से कुछ भी आ सकता है। यानी ये जो एक्सपेरिमेंट है, बहुत सारे ऐसे एक्सपेरिमेंट हमारे आजू बाजू होते हैं जिसका हम पहले से सोचते हैं, उसको हम रैंडम एक्सपेरिमेंट कहते हैं। यानी कि सबसे पहला वर्ड है रैंडम एक्सपेरिमेंट, बराबर। इसके जो रिजल्ट है, आउटकम्स क्या आने वाले हैं, इसको हम सैंपल स्पेस कहते हैं। The set of all possible outcomes, the set of all possible outcomes, बराबर। जितने भी पॉसिबल आउटकम आने वाले हैं उसको हम क्या कहते हैं, उसको जो बनने वाला जो सेट है उसको हम सैंपल स्पेस कहते हैं। उसके अंदर जो पॉइंट होते हैं, अंदर जो नंबर होते हैं उसको हम कहते हैं सैंपल पॉइंट्स कहते हैं। एलिमेंट ऑफ सैंपल स्पेस, बराबर, एलिमेंट ऑफ सैंपल स्पेस। उसके बाद इवेंट किसको कहते हैं?
तो एक्सपेरिमेंट के बाद बच्चे लोग, एक्सपेरिमेंट के बाद लास्ट में जो भी रिजल्ट आता है, बराबर, इसको हम क्या कहते हैं? इवेंट कहते हैं। इसको हम क्या कहते हैं? इवेंट। अब इवेंट, इवेंट यानी a set of all the sample space, subset of all sample space, यानी जो भी सैंपल स्पेस है उसके सबसेट हम सोचते हैं कि भाई प्रैक्टिकल पूरा हो गया, अब आपको मालूम पड़ गया कि भाई हमने डाई थ्रो किया तो थ्री आया। तो एक्सपेरिमेंट कंप्लीट होने के बाद जो रिजल्ट आता है वो सबसेट हुआ सैंपल स्पेस का, इसको हम इवेंट कहते हैं। इसको हम क्या कहते हैं बच्चे लोग? इवेंट। तो इवेंट को हम capital A, capital B, capital C, capital D से डिनोटेट करते हैं। अब टाइप ऑफ इवेंट, अलग-अलग टाइप के इवेंट है। सबसे पहले ये इम्पॉसिबल इवेंट किसको कहते हैं? Impossible event that is a empty set, empty set five, यानी कि कोई भी इसके अंदर रिजल्ट नहीं, जैसे कि आप डाई थ्रो करेंगे तो डाई थ्रो करने से सेवन आता है, लेकिन आपको मालूम कि डाई थ्रो करने से कभी भी सेवन नहीं आने वाला है। It is the impossible event हुई, बराबर। इसी तरह हमने कॉइन को टॉस किया और तीन बार एच आता है, तो ये तो कभी पॉसिबल ही नहीं होगा। ऐसी बहुत सारी इवेंट होती है, वो इसमें कोई भी एलिमेंट होता ही नहीं है, इसको हम इम्पॉसिबल इवेंट कहते हैं, that is empty set. Okay, आपको चैप्टर नंबर वन तो थोड़ा याद है ना बच्चे लोग, बस चैप्टर नंबर वन के अकॉर्डिंग ही थोड़ी हम बात करते हैं। इसमें सबसे ज्यादा यूज हम चैप्टर नंबर वन का ही करने वाले हैं, बराबर। अब श्योर इवेंट, श्योर यानी द होल सैंपल स्पेस, यानी सैंपल स्पेस के अंदर जितने भी एलिमेंट है वो सब आते हैं। एक्स के अंदर जितने भी एलिमेंट है वो सब आते हैं, उसको हम क्या कहते हैं? श्योर एल इवेंट। ओके, चलो अब उसके बाद कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट, कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट यानी कि नॉट इवेंट, नॉट इवेंट यानी ए डैश, बराबर। इसको हम कैसे डिनोटेट करेंगे? A dash, A dash that is S minus A. Sample space में से इवेंट के जो एलिमेंट है वो निकाल देने के। इवेंट ए और बी, ए और बी अपने को मालूम है कि और आता है, यानी कि यूनियन की बात हो रही है। The set of A union B, Event A and B, and आता है यानी इंटरसेक्शन हो गया, the set of A intersection B. इसके बाद लिखा है event A and not B, and not B यानी कि बी के एलिमेंट नहीं लेने के हैं आपने, तो क्या होगा ए माइनस बी। क्लियर? फिर से समझो, पहली जो अपनी जो एक्सरसाइज होगी उसके अंदर जो भी एक्सपेरिमेंट देते हैं उसके कितने आउटकम्स आने वाले हैं, है, उसका जो सेट बनने वाला है उसको हम सैंपल स्पेस कहते हैं, बराबर। यानी कि सबसे पहले आपको सैंपल स्पेस राइट करने के समय, उसके बाद इवेंट की बात हो रही है, अलग-अलग टाइप की इवेंट, इम्पॉसिबल इवेंट, पॉसिबल यानी श्योर इवेंट, कॉम्प्लीमेंट इवेंट, यस, ए और बी यानी A union B, A and B, A intersection B, event A and not B यानी ए माइनस बी। ये अलग-अलग टाइप की इवेंट है। अब इसमें से सब इवेंट के बारे में थोड़ा-थोड़ा आपको मालूम है। क्यों? क्योंकि हम चैप्टर नंबर 1 के अंदर यूनियन, इंटरसेक्शन, कॉम्प्लीमेंट वो सब हम स्टडी करके ही आए हैं, बराबर। इंटरसेक्शन का मीनिंग तो आपको मालूम है। इंटरसेक्शन में क्या होता है, दोनों में जो कॉमन होता है वो लिखना होता है। यूनियन के अंदर सभी एलिमेंट लिखने होते हैं, ए बी और सभी के, बराबर। कॉम्प्लीमेंट के अंदर सैंपल स्पेस यानी कि यहाँ वहां पे था यूनिवर्सल सेट था, यूनिवर्सल सेट में से हम निकाल देते थे। तो ये सभी बात हम चैप्टर नंबर 1 के अकॉर्डिंग आपको मालूम पड़ गई होगी। अब हमारी बात आगे है। दो बातें आपके लिए नई है। कौन सी दो बात नई है? एक, mutually exclusive event and exhaustive event, exhaustive and exclusive. तो क्या होता है इसका मीनिंग? तो आपके पास दो इवेंट है, suppose A is equal to 1 2 3 है और दूसरी इवेंट के अंदर 2 4 6 है। तो आप इन दोनों का इंटरसेक्शन निकालो तो कुछ कॉमन नहीं आने वाला है, यानी कि A and B are mutually exclusive, exclusive if A intersection B is equal to 5, यानी कि ए एंड बी वो डिसजॉइंट सेट हुए। A and B is a disjoint set, दोनों में कुछ भी कॉमन नहीं है। तो इसको हम कौन सी इवेंट कहते हैं? म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट कहते हैं, म्यूचुअली एक्सक्लूसिव, ध्यान रखना। और if A union B is equal to S, यानी यूनियन करने से पूरा सैंपल स्पेस आ जाता है, then A and B are called exclusive, बराबर, executive, executive event, executive event and exclusive event, दो बात है। क्लियर बच्चे लोग, मालूम पड़ा आपको? तो ये सभी बातें हमें 13.1 और 13.2 के लिए है, बराबर। तो हम बहुत इसके अंदर ये चैप्टर के अंदर बहुत, अ, फॉर्मूला भी नहीं है, बराबर, चार पांच फॉर्मूला है और कुछ है नहीं। हाँ, थोड़े सम ज़्यादा है लेकिन, अ, बहुत इजी है। हाँ, क्वेश्चन को बहुत अच्छी तरह से पहले आपको रीड करना पड़ेगा, क्वेश्चन को अच्छी तरह से आपको रीड करना पड़ेगा, तभी हम इसके बारे में सोच सकेंगे। तो चलो let's go now exercise 13.1। Question को अच्छी तरह से बच्चे लोग रीड करना पड़ेगा, तभी तो आपको मालूम पड़ेगा। ओके, चलो एक्सरसाइज 16.1, अरे सॉरी 13 क्यों लिख दिया मैंने, गलती से लिखा होगा, 13 नहीं 16 करना है। In each of the following exercise 1 to 7 describe the sample space for the indicate experiment. Indicate experiment यानी कि जो एक्सपेरिमेंट दिया गया है उसका सैंपल स्पेस आपको लिखना है। तो first, a coin is tossed 3 times, a coin toss 3 times. तो पहले आप ऐसा सोचो कि माना कि मैंने कॉइन को एक ही बार टॉस किया, बराबर, कॉइन को मैंने कितनी बार टॉस किया, एक बार, तो एच टी आ सकता है, बराबर, क्या आ सकता है, एच टी। तो यहां पे आपको कॉइन को कितनी बार टॉस करना है, 3 टाइम्स, यानी H T first time, second time toss करेंगे तो भी एच टी आएगा, थर्ड टाइम टॉस करेंगे तो भी एच टी आएगा। तो sample space S is equal to H T cross इन दोनों के बीच में H H H T T H T T. अब इन सभी का एच के साथ क्रॉस प्रोडक्ट कर रहा हूं, ये एच है इसको सभी के साथ, तो H H H H H T H T H H T T. अब T H H T H T T T H, अब टी टी टी। क्लियर? तो ये हुआ सैंपल स्पेस। चलो अब question number 2।
इसका मीनिंग ये होगा, माना कि, अ, सपोज इसकी बात करता हूं, इसका मीनिंग क्या होगा कि भाई कॉइन को पहली बार टॉस करने से टेल आता है, दूसरी बार टॉस करने से हेड आता है और तीसरी बार टॉस करने से टेल आता है। इसका मीनिंग ये होता है। कोई भी लो, सपोज इसका मीनिंग क्या होगा, पहली बार टॉस करने से टेल आता है, दूसरी बार टॉस करने से हेड आता है, तीसरी बार टॉस करने से भी हेड आता है। चलो question number 2, a die is thrown 2 times. A die is thrown 2 times. Die को थ्री टू टाइम्स उछालना है। 1 2 3 4 5 6 cross 1 2 3 4 5 6। Okay, तो कौन कौन से एलिमेंट बन सकते हैं बच्चे लोग? One one, sorry, one one two two one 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 two बन सकते हैं बच्चे लोग। टोटल 36 एलिमेंट बन सकते हैं, सोच लो अच्छी तरह से। 1 1 1 2 1 3 1 4 1 5 1 6, अब 2 2 1 2 2 2 3 2 4 2 5 2 6। अब 3 की बात ध्यान रखना, टोटल सभी एलिमेंट लिखने हो, ऐसा मत सोचना कि ऐसा रहने दो, नहीं है क्या मजदूरी कर रहे हो आप भाई, करनी पड़ेगी। ये इसका आंसर है 3 2 3 3 3 4, उसके बाद 3 5 3 6 4 1 4 2 4 3, यानी इस तरह से टोटल 36 एलिमेंट बन सकते हैं। That is S is equal to X Y such that X is equal to 1 2 3 4 5 6 और Y is equal to 1 2 3 4 5 6। ये प्रॉपर्टीज फॉर्म में मैंने लिखा है, बराबर, और सेट बिल्डर फॉर्म दो थे ना, सेट बिल्डर फॉर्म और प्रॉपर्टीज। लेकिन आपको इस तरह से नहीं लिखना, आपको इसी तरह से लिखना है, बराबर। ओके, चलो अब आगे का क्वेश्चन लेते हैं बच्चे लोग। Question number 3। Question number 3 is a coin is tossed 4 times. Coin को 4 बार टॉस करना है भाई। H T Cross H T cross H T cross H T. Coin को कितनी बार टॉस करना है? चार बार। और सैंपल स्पेस एस आता है। Then S is equal to, माना कि पहले मैं इन दोनों को कर रहा हूं तो H H H T T H T T cross, अब इन दोनों के बीच H H H T T H T T, clear. अब इन दोनों के बीच में एस इज इक्वल टू ये एच एच इन सभी के साथ H H H H H H T H H T H, उसके बाद एच एच टी टी, और इन सभी के साथ एच टी आएगा, H T H H H T H T H T T H H T T T. अब टी एच का सभी के साथ T H H T H H T T H T H, उसके बाद टी एच टी टी। अब टी टी को सभी के साथ जोड़ देते हैं तो T T H H T T H T T T H T, नहीं टी एच आएगा यहाँ पे, थोड़ी गलती हो गई, टी एच होगा और T T T T. Okay, तो ये हमारा पूरा सैंपल स्पेस बना। यानी कि कॉइन को कितनी बार टॉस किया हमने? चार बार बच्चे लोग, बराबर। आप अपनी तरीके से लिख सकते हो बच्चे लोग, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। पहले इन दोनों का कीजिए, उसका जो आंसर आता है इसके साथ कीजिए, इन तीनों का जो आंसर आता है इसके साथ क्रॉस मल्टीप्लाई कीजिए। आपको कोई भी तरीके से लिखना हो तो लिख सकते हो। पूरा क्वेश्चन एक मार्क का है, ज्यादा नहीं है, सब वन वन मार्क के छोटे छोटे एमसीक्यू है, एसक्यू। चलो, a coin is tossed and die is thrown. A coin is tossed, यानी कि कॉइन को टॉस करेंगे हम, कॉइन को टॉस करेंगे तो हेड और टेल आता है। इसके साथ आपको डाई भी थ्रो करनी है, यानी one two three four five six. तो इसका सैंपल स्पेस क्या बन सकता है? H one, H two, H three, H four, H five, H six.
T one, T two, T three, T four, T five, T six. Clear? तो यानी कि कॉइन और डाई दोनों को मैंने थ्रो किया। वैसे तो कॉइन यानी कि लक्ष्मी का स्वरूप होता है, बराबर, उसको ज्यादा नहीं उछाली जाती है, लेकिन क्या करें, अब क्वेश्चन है तो अपने को करना तो पड़ेगा। चलो question number five, a coin is tossed and then a die is rolled only in case a head is shown on a coin. क्या बोलता है फिर से बताता बच्चे लोग। ए कॉइन इज टॉस्ड, यानी आपने पहले कॉइन को टॉस कर दिया, तो कॉइन टॉस करेंगे तो दो बातें होगी, या तो एच आएगा या तो टी आएगा, दो ही केस हो सकते हैं ना बच्चे लोग। ओके, अब क्या लिखा गया है, then a die is rolled, then die is rolled only in case a head is shown on a coin, यानी कि जब हेड आता है तब आपको क्या करना है, डाई थ्रो करने की है। देखना हो बच्चे लोग अच्छी तरह से समझना, आपने एच आता है या तो टी आता है, लेकिन किंतु परंतु यदि हेड आता है तो आपको डाई थ्रो करने की है। क्या करने की है बच्चे लोग, die. One two three four five six, बराबर, और टी आना आता है तो कुछ नहीं करना है, यानी कि उसका पूरा सैंपल स्पेस इस तरह से हो सकता है। उसका sample space S is equal to इस तरह से हम लिख सकते हैं, टी उसमें कुछ नहीं होगा, H one, H two, H three, H four, H five, H six. Clear? इस तरह का सैंपल स्पेस बन सकता है। चलो नाउ क्वेश्चन नंबर सिक्स। अब क्वेश्चन नंबर जो सिक्स है वो इस तरह से है, two boys and two girls are in room X and one boy and three girls in room Y. Specific, specific the sample space for the experiment in which a room is selected and then a person. Specific the sample space for the experiment in which a room is selected, यानी पहले आपको रूम को सिलेक्ट करना है एंड then अ पर्सन, उसके बाद आपको पर्सन को सिलेक्ट करना है।
तो बच्चे लोग मैं आपको बता दूं, यहाँ पे दो टाइप के रूम है, एक रूम एक्स है और दूसरा रूम वाई है। ये जो एक्स रूम है उसके अंदर दो बॉयज है, माना कि बी वन बी टू, और दो गर्ल है, G one G two G. कुछ उल्टा सुल्टा मत सोचना हो कैसा ये दो बॉयज और दो गर्ल्स क्या करते होंगे रूम के अंदर, कुछ मत सोचो ऐसा। हाँ, रूम एक्स के अंदर दो बॉयज है एंड दो गर्ल्स है। अब रूम वाई, इसके अंदर एक ही लड़का है, स्मॉल बी कहते हैं हम उसको, और तीन गर्ल है, G one G two G three. अब क्या करना है मालूम बच्चों, पहले आपको रूम चॉइस करना है और उसके बाद रूम चॉइस करने के बाद उसमें से कोई एक पर्सन को आपको चॉइस करना है। यानी कि इसका सैंपल स्पेस इस तरह से होगा बच्चे लोग। पहले माना कि आपने रूम एक्स चॉइस कर दिया, तो उसमें से ये बी वन नाम का लड़का भी आ सकता है, बी टू भी आ सकता है, ये दो लड़कियां भी आ सकती है, यानी X B one, X B two, X G one, X G two. उसके बाद Y B, Y room choice कर लिया, उसमें से एक लड़का या लड़की को हम चॉइस करेंगे, तो Y G one, Y G two and Y G three. इसकी पॉसिबिलिटी इतनी हो सकती है, बराबर। चलो now question number seven. Question number seven इस तरह से बच्चे लोग, one die of red colour, one of the white colour and one of blue colour are placed in a bag. One die is selected at random and rotated. Its color and the number of its uppermost face is not describe the sample space. फिर से अच्छी तरह से आप टेक्स्ट बुक में पढ़ लो बच्चे लोग। One die is red colour, एक डाई है वो रेड कलर की है, दूसरी जो डाई है वो व्हाइट कलर की है और तीसरी जो डाई है वो ब्लू कलर की है। आपको क्या करना है बच्चे लोग, सबसे पहले आपको डाई को चॉइस करना है कि आप कौन सी डाई चॉइस कर पाएंगे, रेड कलर की या तो व्हाइट कलर की या तो ब्लू कलर की। माना कि आपने रेड कलर की डाई आपने चॉइस की तो उसको हम थ्रो करेंगे। यदि आप थ्रो करेंगे तो या तो वन आ सकता है, two, three, four, five, six, कुछ भी आ सकता है। इसी तरह व्हाइट चॉइस किया और उसमें आपने थ्रो कर दिया तो उसमें भी 1 2 3 4 5 6 में से कुछ भी आ सकता है। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि ये एक्सपेरिमेंट का सैंपल स्पेस इस तरह से हो सकता है। आर रेड डाई, उसमें 1 नंबर आया, रेड डाई को थ्रो किया 2 आता है, R three, R four, R five और आर सिक्स। अब उसके बाद वाइट, बराबर, उसके बाद आता है वाइट कलर की, तो W one, W two, W three, W four, W five, W six, B one, B two, B three, B four, B five, B six. Clear? Okay, हाँ, ये हुआ इसका सैंपल स्पेस। मालूम पड़ा? पहले डाई आपने चॉइस की और उसके बाद आपने डाई को थ्रो किया, है ना? यानी पहला काम डाई चॉइस करने का था और उसके बाद थ्रो करेंगे तो नंबर आएंगे। चलो अब क्वेश्चन नंबर 8 लेते हैं बच्चे लोग। क्वेश्चन नंबर 8 के अंदर कुछ ऐसा है, an experiment consists, consists of recording boy girl composition of families, families with 2 children. एक फैमिली उसको 2 बच्चे हैं, कोई भी फैमिली को 2 बच्चे होने के लिए क्या शक्यता है उसके बारे में। तो पहला है what is the sample space if we are interested is knowing whether it is boy or girl in the order of their births. यानी कि अपने को कैसा सैंपल स्पेस लिखना है कि क्या पहले लड़की हुई थी या पहले लड़का हुआ था, बराबर, उसके बारे में अपने को कुछ सोचना है। तो दो बच्चे, कोई भी कपल को 2 बच्चे हैं तो या तो पहले लड़का हुआ होगा उसके बाद लड़की, या तो पहले लड़का उसके बाद भी लड़का, पहले लड़की उसके बाद लड़का, या तो दोनों लड़कियां हो सकती है। तो हम उसका एक्सपेरिमेंट में ऐसा सोच रहे, बी यानी कि बॉयज, बी यानी कि boy and G that is a girls.
तो पहला जो अपना जो ये क्वेश्चन है उसका सैंपल स्पेस पहले लड़का हुआ, उसके बाद भी लड़का हुआ, पहले लड़का हुआ, उसके बाद लड़की हुई, पहले लड़-, लड़की हुई, दूसरा लड़का हुआ और दोनों लड़कियां हुई। तो इस तरह का सैंपल स्पेस हो सकता है। अब इसके अंदर एक दूसरा भी क्वेश्चन है बच्चे लोग, इसके अंदर एक दूसरा क्वेश्चन ऐसा है तो what is the sample space if we are interested in the number of girls in a family. Number of girls, family के अंदर लड़कियां कितनी हो सकती है, नंबर ऑफ गर्ल्स। तो ऑब्वियसली कि या तो दोनों लड़कियां हो सकती है, या तो दो लड़की हो सकती है, या एक लड़की हो सकती है, या तो नहीं भी हो सकती है। जैसे कि जिसके घर में दोनों हनुमान जी पैदा हुए होंगे वहां पे तो लड़कियां होगी नहीं, और यहाँ तो एक एक लक्ष्मी जी का स्वरूप है। यहाँ पे लक्ष्मी और सरस्वती दोनों का संगम है भाई, सुखी आदमी है वो। ओके, सब लोग सुखी है वैसे तो, है? तो जीरो वन टू यानी कि नंबर ऑफ लड़की, नंबर ऑफ गर्ल्स, या तो एक लड़की हो सकती है, या दो लड़कियां, या तो एक भी नहीं हो सकती है। मालूम पड़ा? तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर एट। चलो अब क्वेश्चन नंबर नाइन की बात करते हैं बच्चे लोग। चलो क्वेश्चन नंबर नाइन, क्वेश्चन अच्छी तरह से रीड कर लो बच्चे लोग। ए बॉक्स कंटेन, कंटेन है बॉक्स का content, one is a red and three indicate white balls, two balls are drawn at random in, in section without replacement. Section without, कौन सी सेक्शन लगा दी भाई? Without replacement. Write the sample space for this experiment. बहुत इजी बात है बच्चे लोग। एक बॉक्स है, एक बॉक्स के अंदर एक रेड कलर का बॉल है, बराबर, रेड कलर का बॉल है यानी कि उसको हम आर कहते हैं, और तीन व्हाइट कलर के बॉल है। तीन कितने बॉल है? व्हाइट कलर के। तो तीन जो बॉल है उसमें पहला डब्ल्यू वन, दूसरा डब्ल्यू टू और दूस-, तीसरा डब्ल्यू थ्री है। तो आपको क्या करना है बच्चे लोग, दो बॉल चॉइस करने हैं बॉक्स में से, दो बॉल चॉइस करने। लेकिन कंडीशन ये है बच्चे लोग, जो बॉल आप चॉइस करते हो उसको वापस रखना नहीं है। माना कि पहले आपने रेड कलर का बॉल चॉइस किया तो आपको दूसरा बॉल इन तीन में से ही लेना है, यानी कि रेड कलर का जो बॉल ले लिया उसको बक्से के अंदर वापस नहीं रखना है।
That is a sample space इस तरह से हो सकता है। पहले रेड कलर का बॉल चॉइस किया तो दूसरा वाइट, पहला रेड दूसरा वाइट, पहला रेड दूसरे नंबर का वाइट ले लिया। माना कि पहला आपने वाइट कलर का ये डब्ल्यू वन नाम का दड़ा चॉइस किया तो दूसरा क्या हो सकता है, रेड भी हो सकता है। आ, पहला डब्ल्यू इस तरह से W one W two W one W three, उसके बाद माना कि पहला दड़ा आपने कौन सा चॉइस किया डब्ल्यू टू, तो R W two W one W two W three, उसके बाद W three R W three W one और W three W two. Clear? यानी कि इस तरह से हम इसको सोच सकते हैं। चलो आगे का क्वेश्चन लेते हैं, question number ten. Question number ten इस तरह से है, an experiment consisting of tossing a coin and then throw it second time if head occurs. If a tail occurs on the first toss then the die then a die rolled once. Find the sample space. देखो कैसा एक्सपेरिमेंट है, फिर से देखो। An experiment consists consist consist of tossing a coin, यानी कि कॉइन को आपको टॉस करना है सबसे पहले तो, यानी कि एच आ सकता है या तो टी आ सकता है, ये बात क्लियर है। Then the throw it second time if a head occurs, यानी कि जब हेड आता है तो आपको फिर से कॉइन को टॉस करना है, यानी फिर से एच और टी आएगा। If a tail occurs on the first toss then the die is rolled, यानी कि जब टी आता है तब आपको डाई टॉस करनी है, one two three four five six, okay. तो इसका सैंपल स्पेस क्या हो सकता है बच्चे लोग, तो इसका सैंपल स्पेस हो सकता है H H S T T one T two T three T four T five और टी सिक्स। क्लियर? चलो question number eleven. Suppose three bulbs, suppose three bulbs are selected random from a lot. Each bulb is tested and classification, classification is defective or non-defective.
डी का मतलब होता है डिफेक्टिव का करना है, यानी कि जो बल्ब है वो डिफेक्टिव है कि नहीं है, जो बॉक्स है उसके अंदर जो बल्ब आते, बल्ब यानी वो तो आपको मालूम है ना। एन का मीनिंग करना है non defective bulb, defective bulb. Write the sample space of this experiment, बराबर। तो आपको थ्री बल्ब चॉइस करने के हैं, बराबर। थ्री बल्ब आपको चॉइस करने के, इसका मीनिंग बहुत इजी हुआ। Defective, non defective, defective, non defective, defective, non defective. अब इसका सैंपल स्पेस, जैसे हम वो एच टी वाला नहीं लिखते थे, कॉइन को थ्री बार हम टॉस करते तो क्या लिखते, वही लिखना है, D D, D N, N D, N N. अब सभी में डी को ऐड कर लेते हैं, तो D D D, D D N, D N D, अब डी एन एन, अब उसके बाद N D D, N D N, उसके बाद एन एन डी और एन एन एन। क्लियर? इस तरह का इसका सैंपल स्पेस हो सकता है। ओके बच्चे लोग, बहुत बात हो गई, यहां तक रखते हैं। इतने एक्सपेरिमेंट तो अच्छी तरह से रीड करो, इतने एक्सपेरिमेंट रीड करने से ही आपका एक दो घंटे निकल जाएंगे, एक डेढ़ घंटे। अच्छी तरह से सोचा तो करना तो बहुत इजी है। तो पहले तो आपको एक्सरसाइज थर्टी, 16.1 के सम को बहुत अच्छी तरह से समझना है और उसके बाद आपको रीड करना है, इसके बाद आपको लिखना है। ओके स्टूडेंट, अच्छी तरह से होमवर्क करना, अपना ख्याल रखना और अपने परिवार का भी ख्याल रखना। अच्छा बच्चे लोग, ये जो वीडियो बनाए उसमें थोड़ी गड़बड़ी हो गई, तो एक वीडियो थोड़ा सीधा एक उल्टा है, ऐसा हो गया उल्टा सुल्टा। तो I hope कि आपको वीडियो जाकर अच्छी तरह से देख लेना, मेरे से थोड़ी मिस्टेक हो गई इसलिए, बराबर। ओके स्टूडेंट, तो नेक्स्ट लेक्चर के अंदर मिलते हैं नए सेशन के साथ, यानी कि 13.1 को कंप्लीट करेंगे और 13.2 की बात करेंगे। बहुत इजी चैप्टर है बच्चे लोग, टेंशन मत लेना। Okay, take care, bye.